नाचन मिधान सबाग खृत्र के अतिहासिक काटगड मिधान में आयोज़ित साहिल गोस्वामी मेमोरियल क्रिकेट ट्रोफिय बिदिवत रूप से संपन हो गई है इस बार इस क्रिकेट प्रत्योगिता की विजिता बल ग्यारा टीम रही है प्रत्योगिता में सुंदरनगर पंचायत स्मिती के उपाद्यक्ष लेगराज डैनी ने विशेश अतिधी के रूप में शिरकत की बल ग्यारा ने प्रत्योगिता के फाइनल मैच में अपनी प्रतिदुन्दी मंडियाल टीम को तीन बिकेट से हरा कर क्षेतर की जानी मानी ट् गुलशन ठाकूर बैट्समेन मंडल बेरियर के लग्की वेस्ट बोलर रहे इसके अलबा बल 11 के राजेश ठाकूर बैस्ट विकेट की पर रहे इस अपसर पर प्रत्योगिता के समापन समारों की मुख्य अतिती आईपियस अधिकारी इल्मा अफ्रोज ने विज़ता टीम क को आईउसकों की और से ट्रोफि परदान की वहीं इस अपसर पर अपने सम्बोधन में मुख्य अतिती ने प्रत्योगिता के सफल आईउसन के लिए आईउसकों को बदाई दी साथ ही विज़ता टीम भर खिलाडियों को भी उन्होंने अपनी और से बदाई भर शुब काम कर रहे हैं उन्होंने कहा कि ऐसे युबाओं को रोखने के लिए ऐसी खेल प्रत्योगिताएं सबसे शामदार चरिया है उन्होंने कहा कि ऐसी प्रत्योगिताओं का आईउसन हर क्षित्र में होना चाहिए ताकि युबापीडी इन प्रत्योगिताओं से जुड़कर अपने कमेटी को पंचायत स्मिती के उपध्यक्ष ने 11,000 रुपई की नगत राशी अपने ओर से भेंट की इस अपसर पर क्षित्र के कई गणमाने लोग मुझूद रही